आप सभी को मेरा नमच्छका मेरा नाम प्रेक्षय दिवतिया है मैं कख्षय पाच सर्थी चाता हूँ मेरे नाना और दादा अपनी 30-35 साल पुरामी पढ़ाई का कैसे जिक्र करते हैं यह मैं आपको एक हस्य कवीता के माध्यम से बताऊंगी आज करके बच्चे क्या गजब ढा रही हैं पतानी क्यों पढ़ाई में अतने लंबल आ रही हैं हम तो साट आठ भाई थे पढ़ाई में खूब मन लगाते थे तब जाग के सबके मिलाकर साट सत्र पतिशत आया करते थे होसले इतने बुलंद कि कभी उदास नहीं होए एक कख्षा में दो भाईों से ज़ाद कभी पास नहीं होए छोटा भाई कहीं दूशन नहीं पढ़ा पूरा जोड लगा लिया पर मैडम जी अगली कख्षा में नहीं चड़ा नाना जी बोले बार में तो मेरे अकेले के चारिस पतिशत आये थे घर वाले तो क्या भार वाले भी भूले नहीं समाये थे हमारे समय के तो बच्चे पढ़ाई से नहीं गबराते थे हर कख्षा में कई-कई वर्ष बिताते थे जो बच्चे एक अक्षा में कई-कई वर्ष बताते थे उनको अक्षा का मॉनिटा बना दिया करते थे वही बच्चे आज देश के विजेता बन गए उस समय के सारे मॉनिटा देश के नेता बन गए धन्यवाद